ओके बच्चों, अब आपको जब मैंने, हमने ये बात डिस्कस की थी ना कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो क्लाइमेट में अपना इफ़ेक्ट डालते हैं, तो उस समय हमने एक चीज़ एयर प्रेशर एंड विंड्स के बारे में देखा और उस समय आपको मैंने बताया था कि इंडिया जो है वो ट्रेड विंड के एरिया में पड़ता है और सीजनल विंड्स के हिसाब से इंडिया में मानसून विंड्स हैं। अब इंडिया की जो क्लाइमेट है वो मानसून विंड्स से बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती है, इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती है कि इंडिया की क्लाइमेट को बोलते ही मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट है। अब आपको ये समझ में आना चाहिए कि एक्चुअली मानसून है क्या। तो मानसून्स आर सीजनल विंड्स जिसमें कि परमानेंट ट्रेड विंड का रिहर्स, रिवर्सल हो जाता है। ठीक है, तो चैप्टर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, आपको कई सारी चीज़ों को लिंक करके चलना पड़ेगा। ठीक है, तो अब हमें देखना है कि वो कौन सी चीज़ें हैं मैकेनिज्म ऑफ मानसून, यानी कि इंडिया में जो मानसून आता है, बनता है, वो कैसे होता है, मैकेनिज्म उसका क्या है। तो ये पॉइंट्स हमने इसके अंदर डिस्कस करने हैं, तो इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, थोड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये। तो मैकेनिज्म ऑफ मानसून का जो फर्स्ट टॉपिक है वो है the differentiate heating and cooling of land and water. देखो बच्चों क्या होता है, आप ये आपको फिर से मैं आपको बार बार रेफरेंस दे रही हूँ क्लास सेवन का, वहाँ पे आपने रेवोल्यूशन एंड रोटेशन ये सब कुछ मोमेंट ऑफ सिक्स में भी पढ़ा हुआ है। तो क्या होता है, अर्थ में जो, अ, हमारा हीट का जो सोर्स है that is सन, और आप जानते हैं कि अर्थ सन के चारों तरफ भी घूमती है। दो पॉइंट, पहला main source of heat is sun, second earth का मोमेंट होता है रेवोल्यूशन, थर्ड पॉइंट अर्थ जो है वो अपने एक्सिस पे थोड़ी सी झुकी हुई है। ठीक है, ये भी आप जानते हैं। तो अब जब अर्थ घूमते घूमते अर्थ जब सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है तो कोई किसी टाइम ऐसा होता है कि जब सन की रेज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे स्ट्रेट आ जाती है, और कभी-कभी कैसी हालत होगी कि ये है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न हो गई कि सन की रेज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे स्ट्रेट हो जाएँगी। ठीक है, ये कैप्रिकॉर्न और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। जिस समय ऐसा होगा उस समय जो ये नॉर्थन हेमिस्फीयर है उसमें समर सीजन होगा, इसको पूरा एक साथ समझते चलिए। और ये जो स-, साउथ वाला है सदर्न हेमिस्फीयर, इसमें इस समय विंटर सीजन होगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि सन की जो रेज हैं वो डायरेक्ट नॉर्थन हेमिस्फीयर में है। अब जब अर्थ घूमते घूमते दूसरे सिचुएशन में आ जाएगी उस समय अब क्या हो रहा है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंस कैप्रिकॉर्न में सन की रेज डायरेक्ट आने लगती हैं, जैसा कि इस समय हमारे साथ हो रहा है। और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो सन से दूर चले जाता है, तो ये विंटर सीज़न एंजॉय करेगा और सदर्न हेमिस्फीयर इस समय समर सीज़न एंजॉय करेगा। जैसे आजकल आप देख रहे हो ना, धीरे धीरे ठंड ज़्यादा हो रही है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि अब हम सन से दूर होते जा रहे हैं। हमारा नॉर्थ, हम क्योंकि इंडिया नॉर्थन हेमिस्फीयर में है, ये सन से दूर होते जा रहा है और सदर्न हेमिस्फीयर ज़्यादा पास होते जा रहा है। तो इसके कारण ही सारा मानसून का मैकेनिज़्म हमारा चलता है, ठीक है। अब इसके, इसमें क्या होगा, जब क्योंकि टेम्परेचर चेंज होगा तो उस समय एयर प्रेशर भी चेंज हो जाएगा। ये हम एडवांसिंग मानसून वाला जो टॉपिक है वो भी यहीं पे इसको क्लियर कर रहे हैं, ठीक है। तो अब नॉर्मल में तो क्या था बच्चों कि ये ट्रॉप हमारा इक्वेटर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और ट्रेड विंड्स ऐसे चल रही हैं, ठीक है। अब क्यों चल रही हैं ट्रेड विंड्स ऐसे? क्योंकि आप जानते हैं इक्वेटर के आसपास लो एयर प्रेशर होता है और tropic of Cancer, tropic of Capricorn में हाई एयर प्रेशर होता है। ये नॉर्मल कंडीशन है वैसे। तो विंड्स, आपको पहले ही एक बार रूल मैंने बता दिया कि विंड्स हमेशा चलती हैं high to low air pressure. तो इस हाई प्रेशर से इक्वेटर की तरफ, इस हाई प्रेशर से भी इक्वेटर की तरफ। विंड्स के लिए एक और रूल समझिए, विंड्स जिस डायरेक्शन से आती हैं उसको वही नाम दे दिया जाता है। जैसे इस समय ये नॉर्थ ईस्ट है, ये साउथ वेस्ट है, तो ट्रेड विंड का डायरेक्शन क्या हो गया? North east to south west. तो हम इसको नाम क्या देंगे? नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स, ठीक है। ये परमानेंट विंड्स हैं। अब जब टेम्परेचर रिवर्स हो गया उस समय क्या होता है बच्चों, जो ये एयर प्रेशर की बेल्ट है, ये low air pressure belt summer season में शिफ्ट हो जाता है। देखो, shifting of I T C Z, ये जो इक्वेटर के आसपास permanent low air pressure belt था, समर सीजन में क्या हुआ? समर सीजन में क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे सन की रेज डायरेक्ट हो गई, तो जो टेम्परेचर यहाँ इक्वेटर पे मिल रहा था वो टेम्परेचर हमें यहाँ पूरा गंगा प्लेन में मिलने लगता है। टेम्परेचर्स एकदम हाई चले जाते हैं, हाई टेम्परेचर एकदम हाई टेम्परेचर चले गए, और हाई टेम्परेचर गए तो एयर प्रेशर कैसा हो जाएगा? एयर प्रेशर लो हो जाएगा। और ये जो यहाँ पे लो एयर प्रेशर की बेल्ट थी वो यहाँ से नॉर्थ की तरफ शिफ्ट हो गए, गंगा मैदान जो हमारा है गैंगेटिक प्लेन यहाँ तक पहुँच जाएगी। इसी समय एक और काम चलेगा ये वाला। यहाँ पर आप जानते हैं, आपने फिर से याद कीजिए, आपका हमने कहा था पामीर नॉर्थ के पास से बहुत सारे प्लेट्यूज एंड माउंटेन्स निकलते हैं, तो यहाँ पे तिब्बतन प्लेट्यू है जो बहुत ऊंचा है। उतना हाइट होने के कारण वो एकदम हीटेड हो जाता है, हीटर की तरह गर्मी से वहाँ पे भी एयर प्रेशर लो हो जाएगा। यहाँ पे देखो हम एल्टीट्यूड वाले चीज़ के अगेंस्ट जा रहे हैं। हमने कहा था कि हाइट बढ़ने से टेम्परेचर लो होंगे, लेकिन यहाँ पे हाइट बढ़ने के बावजूद भी टेम्परेचर्स कैसे हो रहे हैं, हाई रह रहे हैं, क्योंकि हाइट के कारण और क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेयर एकदम क्लियर है, पॉल्यूशन नहीं है, तो सोलर रेडिएशन बहुत ज़्यादा मिलने लगता है और ये तिब्बतन प्लेट्यू एक हीटर की तरह काम करने लगता है, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो ये दोनों कारणों के कारण यहाँ पे जो मैंने आपको ये एक सर्कल सा बनाया है, यहाँ पे क्या शुरू बन गया, यहाँ पे लो प्रेशर का एक सेंटर बन गया। और जब लो प्रेशर का सेंटर बना और इस समय ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न में एकदम ऑपोजिट कंडीशन है, यहाँ पे हाई प्रेशर है। Why high pressure? Because of low temperature. Why low temperature? क्योंकि ये एरिया सन से इस समय दूर है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ हाई प्रेशर बन गया, यहाँ लो प्रेशर बन गया, तो विंड्स जो हैं वो अब यहाँ से उनका डायरेक्शन देखो इक्वेटर से ऐसे ऐसे चलने लगी, ऐसे south west to north east, जबकि नॉर्मल में वो कैसी चल रही थी, north east to south west. अब कैसे चल रही हैं, अब वो चल रही हैं south west to north east. तो आपने देखा ना, ये 180 डिग्री रिवर्सल हो गया। मैथ्स पढ़ते हो ना, ये दो लाइन है, ठीक है, लेकिन पहले ये ऐसे जा रहा था डायरेक्शन, अब ऐसा हो गया, पूरा घूम गया, 180 डिग्री घूम गया। तो this reversal is called monsoon. जब ये ऐसे चेंज हो जाता है, पूरा बदल के इनका डायरेक्शन ही बदल जाता है, अब ये एक स्पेसिफिक सीजन में होता है, that's why it is called monsoon. Monsoon word is derived from Arabic word term मौसम, that means the season. तो अब आपको ये आइडिया समझ में आ गया होगा कि किस तरह से जो ट्रेड विंड है उनका सीजनल रिवर्सल होता है। वो एक सीज़न में, गर्मी के बाद के सीज़न में, जिसको कि हम आगे एडवांसिंग मानसून सीज़न बोलेंगे, अपना डायरेक्शन चेंज कर देती है। ठीक है, तो इस तरह से ये shifting of I T C Z भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसी समय यहाँ पे देखो, यहाँ पे सॉरी ज़्यादा साउथ तक आ गया, यहाँ तक, ठीक है, ये इंडिया है, यहाँ पे अरेबियन सी है, यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है और यहाँ पे इंडियन ओशियन है। तो वाटर एंड लैंड दोनों का हीटिंग का जो रेट है वो भी अलग होता है। लैंड बहुत तेज़ी से गर्म होता है और पानी धीरे धीरे गर्म होता है। तो जो ये लो एयर प्रेशर का कारण था ना, उसमें एक ये भी कारण इम्पोर्टेंट होता है कि जो ये वाला एरिया जहाँ हमारा यूपी, बिहार, दिल्ली, हरियाणा है, ये पूरा लैंड वाला एरिया है। तो समर सीज़न में ये बहुत ज़्यादा गर्म होने लगता है, इसलिए यहाँ पे लो प्रेशर होने लगता है। तो आप देख रहे हैं ना, ये सारे कॉजेज़ मिलके इस एरिया में लो एयर प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं, चाहे वो लैंड एंड वाटर की हीटिंग का रेट अलग होना है, चाहे वो इसका result shifting of I T C Z, ये वन मार्कर क्वेश्चन में भी आता है इसकी फुल फॉर्म, ठीक है। फिर हम चाहे उसमें एक और चीज़ हो गया, that is the Tibetan plateau gets heated, ये भी मानसून के ओरिजिन में अपना हीट रोल प्ले करता है। इसी समय जो अपर लेयर में जेट स्ट्रीम्स थी, क्योंकि वो बहुत तेज चलने वाली विंड्स हैं, उनका डायरेक्शन भी इस समय यही वाला रहता है। आपको एक मैं मैप शेयर करूंगी, उसमें आप इसका डायरेक्शन देख सकते हैं। तो उस इस समय वो भी नॉर्थ ईस्ट से ऊपर की लेयर में जा रही हैं, नीचे की लेयर में मानसून, ऊपर जेट स्ट्रीम, तो उस जेट स्ट्रीम से भी इनको सपोर्ट मिलता है और ये मानसून विंड्स आज ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती हैं। बस एक ये पॉइंट आपको अभी छूटा हुआ है, that is the high pressure in Madagascar. Madagascar आप देखो यहाँ पे जब हम एशिया इस तरह से देखो, यहाँ पे तो बेटे इंडिया है, इधर आप जाओ तो ये ऐसे करके अफ्रीका आ जाता है। यहाँ पे एक आइलैंड है मेडागास्कर। जैसे हमने यहाँ पे इंडिया के इस जगह पे कहा कि लो एयर प्रेशर क्रिएट हुआ है, मेडागास्कर के आसपास इस समय ऑपोजिट कंडीशन में हाई एयर प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक है। यहाँ से लगभग बीच से इक्वेटर जाती है अफ्रीका के, तो इसके कारण हमारे कोर्स में ज़्यादा नहीं है, ये वाले आपको डिस्कस कर दिए हैं। तो ये जो हाई एयर प्रेशर है, यहाँ पे जितना ज़्यादा प्रेशर हाई होगा उस साल हमारा मानसून ज़्यादा स्ट्रांग होगा। सेम वे अगर लो प्रेशर जितना लो जाएगा उतना मानसून स्ट्रांग होगा। तो ये हाई एंड लो प्रेशर में जब डिफरेंस ज़्यादा होता है उस बार मानसून ज़्यादा स्ट्रांग होता है। और अगर किसी कारण से प्रेशर नीचे नहीं जा पा रहा है, प्रेशर नीचे नहीं क्यों नहीं जा पाएगा, वही टेम्परेचर्स, अगर ज़्यादा गर्मी नहीं होगी तो एयर प्रेशर नीचे नहीं जाएगा, या यहाँ पे कुछ कारण हो गया है उस बार मानसून वीक रहेगा। कई बार आप न्यूज़ में सुनते हैं ना कि इस बार का मानसून हल्का रहेगा, इस बार मानसून स्ट्रांग है। तो ये सारी चीज़ें ही आप देख रहे हैं, सबको मिला के मैकेनिज्म ऑफ मानसून कहते हैं। इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो सिंगल मानसून के ओरिजिन या उसके स्ट्रांग होने या उसके वीक होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। एज अ होल ये सारी चीज़ें अपना अपना रोल प्ले करती हैं। इसके अलावा आपको एक दो टर्म्स बिल्कुल छोटे से इंट्रोड्यूस किए किए हैं बुक में, एलिनो इफेक्ट वगैरह, वो मैं आपको अलग से उसके नोट्स दे दूंगी। उसका बहुत ज़्यादा डायरेक्ट अभी आप नहीं समझ पाएंगे, क्लास इलेवन ज्योग्राफी में वो डिटेल में होगा। अभी आपके नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए आपको ये क्लाइमेट का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ जाना चाहिए। अगेन अब आप इसको एनसीईआरटी में एक बार रीड कीजिए और आपको एक पीपीटी मैं शेयर करूंगी, उसमें पूरा चैप्टर का जिस्ट होगा and I will share some links also, ठीक है। तो वो देख के आप इसको समझ लीजिएगा। Thank you.